तो स्वागत है आपका आज के वीडियो में। हम आज आप लोगों के लिए लेके आए हैं history का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है आप लोग के दो हज़ार बाईस के एनुअल exam के व्यू से। जैसा कि आप लोग को पता है कि आप लोग का exam तीन घंटा का सिलेबस में होता है और जो कि मार्क्स सौ मार्क्स का होता है। टोटल मिला के अगर हम बात करें तो एक सौ थर्टी सिक्स जो कि क्वेश्चन होंगे इस बार, और जैसा कि सेंटअप exam के व्यू से जो कि हमने आप लोग को यहाँ पे सजेस्ट कर रहे हैं, ठीक ना। अभी आप लोगों को कोई पता नहीं चल सकता है कि exam होगा या नहीं होगा, ठीक ना, लेकिन होगा। सरकार ने जो कि लगाया है, अभी तो सब जगह बंद पड़ रहा है, ठीक ना। ओमिक्रॉन और कोरोना के बढ़ते प्रकृति के चलते जो कि सब कुछ बंद चल रहा है। कॉलेजें और कोचिंग संस्थान ने, प्राइवेट संस्थान, जिम, रेस्टोरेंट इत्यादि जो कि बंद कर दी गई हैं। लेकिन फिर भी exam लिया जाएगा, सरकार ने ऐसा निर्देश जारी किया है, तभी जाके एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया है, ठीक ना। अब आप लोग एडमिट कार्ड भी जारी हो चुका है, तो हम जो है कि आप लोग को यहाँ पे कराने जा रहे हैं, ठीक ना। कि आपका क्वेश्चन है कि किस सिख गुरु का जन्म जो कि पटना में हुआ था। आप लोग बता दें कि दस सिख गुरु हुए थे, ठीक ना, और दस सिख गुरु हुए थे जिसमें से एक सिख थे, दसवें जो गुरु थे उनका नाम था गुरु गोविंद सिंह, और उन्हीं का जन्म जो कि कहाँ हुआ था तो पटना में हुआ था, ठीक है। जहाँ पे एक बहुत पटना में एक बहुत बढ़िया जगह है पटना साहिब, ठीक ना, कभी जाइएगा तो बहुत अच्छा है। तो पचास का क्या हो जाएगा, सी will be answer हो जाएगा, ठीक है। इक्यावन नंबर है कि किस विदेशी यात्री ने पुराणों का अध्ययन किया था, ठीक ना। यहाँ विदेशी यात्री की बात कर रहा है कि जिसने पुराणों का अध्ययन किया था, तो वो था आपका अलबरूनी था। कौन था? अलबरूनी था, ठीक ना। Option A will be answer. बारह नंबर आते हैं कि भारत में सती प्रथा का आंखों देखा हाल किसने प्रस्तुत किया था, ठीक ना। भारत में सती प्रथा का हाल आंखों देखा आप किसने प्रस्तुत किया था, तो ये आप लोगों को बाबू इब्न बतूता ने किया था। कौन? इब्न बतूता ने सती प्रथा का आंखों देखा हाल प्रस्तुत किया था, और जो कि मध्य प्रदेश का बताया था उसने, ठीक ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि किताब उल क्या किताब उल रहला किसका लिखा हुआ है, ठीक ना। जो किताब लिखा गया था रहला, ठीक ना, वो किसका यात्रा वृत्तांत है, तो वो है इब्न बतूता का रहला वृत्त यात्रा वृत्तांत है, ठीक ना। अगर अल बरूनी का पूछेगा तो किताबुल तकी के हिंद है, ठीक ना, किताबुल हिंद मतलब वही तकी के हिंद है, ठीक है। चलिए, पृथ्वीराज रासो के लेखक कौन है, ठीक ना। पृथ्वीराज रासो के लेखक कौन है, तो वह चंद्रबदाई, ठीक ना। Option D will be answer हो जाएगा। पचपन नंबर पे आते हैं कि दिल्ली दिल्ली सल्तनत की पहली और अंतिम महिला शासक कौन थे, ठीक है। दिल्ली सल्तनत की पहली और अंतिम महिला सल्तनत के कब थी, तो आप लोगों को बता दें बाबू कि जो दिल्ली सल्तनत का जो काल था वो आपको मौर्य शासन के पहले था, सॉरी मौर्य शासन बोला है, मुगल शासन के पहले था, ठीक ना, मुगल शासन के पहले था। तो दिल्ली सल्तनत में जो महिलाएं आई थी वो थी रजिया, ठीक ना। कौन थी? रजिया सुल्तान। यही पहली शासिका थी और जो कि अंतिम शासिका भी थी। छप्पन पे आते हैं कि दिल्ली सल्तनत का अंतिम सुल्तान कौन था, ठीक ना। तो दिल्ली सल्तनत का जो अंतिम अंतिम जो सुल्तान था वो था इब्राहिम लोदी, क्योंकि आप लोगों को पता है कि बाबर ने पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में जो कि प्रथम पानीपत का युद्ध लड़ा था इब्राहिम लोदी और किनके बीच में, और बाबर के बीच में हुआ था। तो दिल्ली सल्तनत का अंतिम राजा कौन था? इब्राहिम लोदी था, ठीक है। 57 नंबर क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं कि संथाल विद्रोह कब हुआ था, ठीक ना। संथाल विद्रोह कब हुआ था? तो ये होता है अठारह सौ पचपन ईस्वी में, ठीक ना। कब हुआ था? अठारह सौ पचपन, जो कि आपके जो कि यहाँ पे नहीं दिया, अठारह सौ तिरपन दिया है, ठीक ना। लेकिन क्या हो जाएगा? अठारह सौ पचपन हो जाएगा। ऑप्शन, ऑप्शन तो यहाँ कुछ है ही नहीं, ठीक ना, अठारह सौ पचपन हो जाएगा, ठीक ना, अठारह सौ पचपन। चलिए अंठावन नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया था, ठीक ना। जो पुर्तगाली थे वो गोवा पर कब अधिकार किए थे, ठीक ना। तो वो जाएगा चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में, ठीक ना। कब, सॉरी, गोवा पर अधिकार किए थे पंद्रह सौ दस, ठीक ना। ऑप्शन सी will answer हो जाएगा। पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया था? पंद्रह सौ दस। और फिर क्वेश्चन कर देगा कि पुर्तगालियों ने गोवा को कब आज़ाद किया था, तो पन-, तो उन्नीस सौ इकसठ हो जाएगा। कब? उन्नीस सौ इकसठ हो जाएगा, ठीक है। चलिए, भारत आने वाला पहला ईस्ट इंडिया कंपनी कौन था, ठीक ना। भारत आने वाला पहला ईस्ट इंडिया कंपनी कौन था? तो वो था पुर्तगीज कंपनी, ठीक है। साठ नंबर, किस वर्ष भारत के समुद्री मार्ग की खोज की गई थी? किस वर्ष? तो चौदह सौ अंठानवे में हुआ था, ठीक ना, चौदह सौ अंठानवे हुआ था। हालांकि इसके पहले चौदह सौ बानवे ईस्वी में क्रिस्टोफर जो कि कोलम्बो थे, उन्होंने जो कि खोजने का प्रयास किया था, लेकिन वो कहाँ चले गए थे? अ, अमेरिका चले गए थे, ठीक है। इकसठ नंबर पर आते हैं कि बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, ठीक ना। अगर हम बात करते हैं कि, कि बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, तो वो था वारेन हेस्टिंग था। कौन था? Warren Hastings. Option A will answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए, बंगाल में द्वैत शासन की स्थापना किसने की थी, ठीक है। <clears throat> द्वैत शासन की स्थापना किसने की थी? तो उसने कहा था लॉर्ड क्लाइव, ठीक ना। किसने किया था? Lord Clive. Option B will answer हो जाएगा। अस्थायी बंदोबस्त किसके साथ लागू किया था, किसने की थी, ठीक ना। अस्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया था, ये एक ऐसा क्वेश्चन आता है वो, ठीक ना। ये क्वेश्चन नहीं आता है, सॉरी इसके लिए, ठीक ना। अस्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया था? तो कॉर्नवालिस ने किया था। किसने? कॉर्नवालिस ने। ऑप्शन ए will be answer हो जाएगा, ठीक है। कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी, ठीक ना। कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? तो सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में किया गया था। ऑप्शन बी will be answer हो जाएगा, ठीक है। अस्थायी बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया था? तो अस्थायी बंदोबस्त जो कि, अ, बंगाल में लागू किया था। ऑप्शन बी will be answer इसका हो जाएगा। अस्थायी बंदोबस्त कहाँ लागू किया था? बंगाल में। किसने लागू किया था? कॉर्नवालिस ने लागू किया, किया था, ठीक है। रानी लक्ष्मीबाई को की चिता के पास किसने कहा था कि यहाँ हुई महिला विद्रोह के एक समान मरती थी, मरती थी, ठीक ना। किसने कहा था? तो हीरोज ने कहा था। किसने? हीरोज ने। Option D will be answer है, ठीक ना। द ग्रेट रिवोल्ट नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? द ग्रेट रिवोल्ट नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? तो Ashok Mehta. Option A will be answer. अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था, ठीक ना। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय जो कि कौन था, जो कि गवर्नर जनरल, ठीक ना। तो हमारे ख्याल से कैनिंग था, ठीक ना। कौन था? कैनिंग।
अब ये बिहार में अठारह सौ सत्तावन के प्रमुख नायक कौन थे, ठीक ना? बिहार में अठारह सौ सत्तावन के प्रमुख नायक कौन थे? तो बिहार में जो कि वीर कुंवर सिंह थे, लेकिन अगर पूछेगा वो पटना का तो हो जाएंगे पीर अली, ठीक है। दस नंबर पर आते हैं कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह किस तिथि को शुरू हुआ था, ठीक ना? किस तिथि को शुरू हुआ था अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह? तो हो जाएगा दस मई को, ठीक ना? क्या हो जाएगा? दस मई, option A will be answer हो जाएगा, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसने क्रांति कहा था? किसने जो कि क्रांति कहा था, ठीक है? तो कार्ल मार्क्स ने इसको क्रांति कहा था, option A will be answer हो जाएगा। पटना में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेता किसने किया था? तो हमने बोला था Pir Ali, option C will be answer. Patna में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो पीर अली ने किया था, ने किया था, option C will be answer हो जाएगा। भारत आने वाला पहला पुर्तगाली कौन था, ठीक है? भारत आने वाला पहला पुर्तगाली कौन था? तो वो था वास्को डी गामा, ठीक है? चौदह मई चौदह सौ अंठानवे को आया था, ठीक ना? गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? गेटवे ऑफ इंडिया बाबू मुंबई में स्थित है। इसका निर्माण उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में किया गया था। क्यों किया गया था? क्योंकि उस समय ब्रिटेन के हम लोग गुलाम थे और ब्रिटेन के राजा जॉर्ज पंचम और रानी जो कि मैरी आने वाली थी, तो उन्हीं के स्वागत में जो कि गेट ऑफ इंडिया का निर्माण किया गया उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में, ठीक है। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन की फोर्ट विलियम किस शहर में स्थित है, ठीक ना? फोर्ट विलियम किस शहर में स्थित है? तो कोलकाता में स्थित है। फोर्ट विलियम कहाँ स्थित है? कलकत्ता में स्थित है। सात द्वीपों का नगर किसे कहते हैं? तो मुंबई को कहते हैं, ठीक ना? सात द्वीपों का नगर मुंबई को कहते हैं। विक्टोरिया टर्मिनल किस शैली की है, ठीक ना? अगर पूछेगा कि विक्टोरिया टर्मिनल किस किस शैली की है तो हो गया नौ गाथिक शैली की, ठीक ना? क्या हो जाएगा? नौ गाथिक शैली की है विक्टोरिया टर्मिनल। सतहत्तर का क्या हो जाएगा? बी विल बी आंसर. हालांकि शैली हो गया सर क्वेश्चन जो कि बहुत ज़्यादा बहुत कम आता है, ठीक ना? शैली से क्वेश्चन बहुत कम आते हैं, ठीक है। गेट ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ था? गेट ऑफ इंडिया का निर्माण तो उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में, ठीक ना? लेकिन यहाँ दिया हुआ है बारह, ठीक ना? बारह दिया हुआ तो आप सब कोई दिक्कत नहीं है। अगर ऑप्शन में ग्यारह नहीं हो तो बारह मार सकते हैं, अगर ग्यारह है बारह है तो आप ग्यारह मारिएगा, ठीक है। चलिए अंग्रेजों अंग्रेजों ने शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी कब बनाया था, ठीक ना? अंग्रेजों ने शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी सेंट फोर्ट जॉर्ज जो कि किस शहर में? तो सेंट फोर्ट जॉर्ज बाबू आपका किस में? कलकत्ता में, ऑप्शन ए will answer हो जाएगा, ठीक है। भारत की राजधानी किस वर्ष कलकत्ता से दिल्ली लाया गया, ठीक ना? जो भारत की राजधानी थी नई दिल्ली लाया गया, ठीक ना? तो किस वर्ष लाया गया? तो उन्नीस सौ बारह में लाया गया, ठीक ना? कब? उन्नीस सौ बारह में लाया गया। चलिए कलकत्ता किस नदी के किनारे स्थित है, ठीक ना? तो कलकत्ता आपका गंगा नदी के किनारे, मतलब कि वही हुगली नदी के किनारे, ठीक ना? अब चलिए आप लोग देख सकते हैं हुगली नदी के किनारे है, ठीक ना? मतलब कि अगर हुगली न रहे तो आप लोग गंगा नदी टिक कर सकते हैं, ठीक ना? तो तिरासी नंबर क्वेश्चन है कि गांधी जी को अंग्रेजों ने प्रथम विश्व युद्ध में योगदान के लिए कौन सी उपाधि दी थी, ठीक ना? देखिएगा महात्मा गांधी जी को उपाधि मिला था क्योंकि उन्होंने इंडिया इसके तरफ से जो कि प्रथम वर्ल्ड वार में जो कि उन्नीस जो कि उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह तक चला था, ठीक ना? चौदह से अठारह तक चला था, उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह प्रथम विश्व चला था। तो उस समय गांधी जी ने जो है कि योगदान दिया था, तो उन उन्होंने कैसर ए हिंद की उपाधि जो है कि गांधी जी दिया था, जबकि जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद महात्मा गांधी ने कैसर ए हिंद की उपाधि लौटा दिया था, ठीक ना? और सर की उपाधि जो कि रविन्द्रनाथ टैगोर को दिया गया था, तो जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद दोनों ने इसको लौट वापस कर दिया, ठीक है।
स्वराज पार्टी का गठन किसने किया था? तो स्वराज पार्टी का गठन चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने किया था। किसने? चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू। मोतीलाल नेहरू कौन थे? तो जवाहरलाल नेहरू जी के पिताजी थे, ठीक है। <clears throat> आगे देखते हैं, ये क्या हो गया, ठीक है। आगे देखते हैं 85 नंबर प्रश्न में देखते हैं कि सुभाष चंद्र बोस ने किसे हराकर कांग्रेस अध्यक्ष बना था? तो पट्टाभी सीतारामैया को हराया था, ठीक ना। पट्टाभी सीतारामैया को हराया था 1939 में, ठीक ना। जिससे क्या हुआ था कि महात्मा गांधी को बहुत दुख हुआ था, क्योंकि महात्मा गांधी ने पट्टाभी सीतारामैया जी को खड़ा किया था कांग्रेस अध्यक्ष बनने के लिए, ठीक ना। लेकिन जनता ने किसे जिता दिया? सुभाष चंद्र बोस को। तो गांधी जी जो कि बहुत शर्म मन की गुस्सा हुए थे सुभाष चंद्र बोस से। सुभाष चंद्र बोस ने ये देखे कि हमारे गुरु, मतलब कि हमसे जो सर्वश्रेष्ठ है गांधी जी, जिनको पूरा देश पूछता है, वो हमसे नाराज़ है। तो उन्होंने क्या किया कि इस पद को हटा दिया, इस पद को कांग्रेस अध्यक्ष से वो हट गए। तब फिर जो कि पटासी पट्टाभी सीतारामैया बने, ठीक है। किस क्रिप्स प्रस्ताव को किसने पोस्ट डेटेड चेक कहा, ठीक ना। तो किस प्रस्ताव को जो है कि गांधी जी ने कहा था पोस्ट डेटेड चेक कहा था, ठीक है। मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? तो मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छः ईस्वी में हुआ था। बंगाल विभाजन 1905 ईस्वी में हुआ था और उसके बाद से ही मुस्लिम लीग की स्थापना हुआ था उन्नीस सौ छः ईस्वी में। चलिए अगला क्वेश्चन पे आते हैं कि अठासी नंबर की महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ था? महात्मा गांधी का जन्म दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को होता है, सबको पता है, ठीक है। नवासी नंबर क्वेश्चन कि कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुआ था? कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुआ था। इसके स्थापना करने वाले एक ब्रिटेन का एक ब्रिटिश था जिसका नाम था डब्ल्यू एच ओ ह्यूम, ठीक ना। डब्ल्यू एच ओ ह्यूम था उसका नाम, ठीक ना। उसने क्या किया था, अठारह सौ पचासी ईस्वी में कांग्रेस का स्थापना किया था। <clears throat> नब्बे नंबर द्वितीय विश्व युद्ध किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? द्वितीय विश्व युद्ध बाबू उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर 1945 तक खत्म हुआ था, ठीक ना। उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर 1945 तक, तो उन्नीस सौ उनचालीस option C will be answer हो जाएगा, ठीक है। Option C will be answer. नौ इक्यानवे नंबर क्वेश्चन है कि करो या मरो का नारा किसने दिया था, ठीक ना। करो या मरो का नारा दिया था गांधी जी ने, ठीक ना। डू और डाई जिसको कहते हैं, डू और डाई, ये उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में भारत छोड़ो आंदोलन के तहत उन्होंने ये नारा दिया था। बानवे नंबर प्रश्न में आते हैं कि महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे, ठीक ना। तो महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे गो, गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक ना, गोपाल कृष्ण गोखले। और महात्मा गांधी किसके गुरु थे? तो महात्मा गांधी पंडित जवाहरलाल नेहरू के गुरु थे। भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष हुआ था, ठीक ना। भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष हुआ था? तो 1942 ईस्वी में हुआ था, ठीक ना, उन्नीस सौ बयालीस, D number D, D option. Delhi चलो का नारा किसने दिया था, ठीक ना। दिल्ली चलो का नारा दिया था सुभाष चंद्र बोस ने। किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने कहा था दिल्ली चलो।
उन्नीस सौ सैंतालीस में भारतीय स्वतंत्र पार्टी, उन्नीस सौ सैंतालीस में भारतीय की स्वतंत्रता के समय समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? जब भारत स्वतंत्र हुआ तो उस समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? तो एटली था। कौन था? एटली था, क्योंकि 1946 में जो है कि चुनाव ब्रिटेन में हो चुका था और एटली जो है कि नेता बन चुके थे, एटली, ठीक ना। तो उन्होंने ही जो कि भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम जो कि भारत भेजा था और उन, उनके ही शासनकाल में जो कि भारत जो कि आज़ाद हुआ था, ठीक है। डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसकी रचना है? डिस्कवरी ऑफ इंडिया जो कि महात्मा गांधी की रचना है, ठीक है। इस पर आप लोग देख लीजिएगा, सर्च कर लीजिएगा किसका है, लेकिन हमारे अनुसार जो कि महात्मा गांधी हो सकता है, लेकिन आप लोग भी देख लीजिएगा छियानवे का, ठीक है। संतानवे पे आते हैं कि भारत का लौह पुरुष किसे कहा जाता है? तो भारत का लौह पुरुष वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है, सरदार वल्लभ भाई पटेल को। और वल्लभ भाई पटेल का एक सौ बयासी मीटर लंबा मूर्ति बना है, कहाँ पे स्टैचू बना है, जो कि पूरे विश्व का, वर्ल्ड का सबसे लंबा स्टैचू हो गया है, कहाँ पे? गुजरात में, ठीक है। वल्लभ भाई पटेल हमारे देश के प्रथम गृह मंत्री थे। अंठानवे नंबर प्रश्न है कि भारत को कब, भारतीय संविधान को कब अंगीकृत किया, किया गया था? तो उन्नीस सौ उनचास में किया गया था, ठीक है। उन्नीस सौ उनचास में चौबीस, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास में किया गया था अंग-, अंगीकृत, ठीक है। और फिर से छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में इसको लागू कर दिया गया था। भारतीय संविधान सभा का गठन किस वर्ष हुआ था? तो उन्नीस सौ छियालीस में हुआ था। भारतीय संविधान सभा का गठन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ छियालीस में हुआ था। और फिर कहेगा कि पुनः गठन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ अड़तालीस में हुआ था, ठीक है। भारतीय संविधान के संप्रभुता नहीं थे, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एक क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है बाबू। आप लोगों का क्वेश्चन ये आता है कि भारतीय संप्रभुता में, भारतीय संविधान की संप्रभुता निहित है किसके अंतर्गत निहित है? बाबू देखिए तीन चीज़ होता है, एक होता है राष्ट्रपति, एक होता है जो कि राज्यसभा और एक होता है लोकसभा। अरे यार ये दूसरा चीज़ है यार, ठीक ना। देखिए अब बताते हैं, एक संसद होता है, एक राष्ट्रपति होता है, ठीक ना, एक न्यायालयपा-, न्यायपालिका होता है, ठीक है। तो ये किस में निहित होता है, ठीक ना, संप्रभुता किस में निहित होता है? अगर हम बात करेंगे कि राष्ट्रपति में होता है, कि प्रधानमंत्री में, कि न्यायपालिका में, कि संविधान में, ठीक ना। तो बाबू भारतीय संविधान की जो संप्रभुता होता है वो राष्ट्रपति में निहित होता है, ठीक ना। आप लोग संविधान मत मारिएगा, ना ही आप लोग देश के प्रधानमंत्री को मारिएगा। कई बच्चे होते हैं हंड्रेड परसेंट जो कि संविधान मार के आते हैं, ठीक है। संविधान नहीं होगा, भारत के जो संविधान की जो संप्रभुता है वो निहित है किसमें? राष्ट्रपति में। Option A will be answer हो जाएगा, ठीक है। तो थैंक यू सो मच यहाँ तक आने के लिए, thank you, thank you so much.